हेलो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Disha classes Sawaipur पर। तो आज टॉपिक है अपना डाइस, और डाइस के अंतर्गत जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन पर आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे अपन। आठ दस सवाल हैं, फटाफट से दस बारह मिनट का वीडियो है, अच्छे से देखना समझना। तो पहला प्रश्न है अपना, तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा। मैं क्या थ्योरी बताने के बजाय सीधा अपन प्रश्नों पर आ जाते हैं। थ्योरी आपको प्रश्नों के साथ साथ ही छोटी मोटी बातों से जानकारी हो जाएगी क्या मामला है यहाँ। जैसे अगर परीक्षा में कोई प्रश्न पूछा जाता है, केवल एक ही चित्र दे रखा है, उस समय आपको क्या ध्यान रखना है। पासा में अपन जनरली दो प्रकार के मतलब पासे हो सकते हैं, डाइस हो सकते हैं। एक तो हो सकता है स्टैंडर्ड, मतलब जिसमें जो विरोधी फलक है उनका टोटल योग होना चाहिए, वो होना चाहिए सात। अगर दो विपरीत फलकों को जोड़ते हैं उनका योग सात हो जाता है, मतलब वो स्टैंडर्ड डाइस है, ठीक है। और एक है जो अलग प्रकार का होता है जिसके सवाल आते हैं अपने परीक्षा में। तो यहाँ एक ही चित्र का अगर प्रश्न आ रहा है तो वो स्टैंडर्ड डाइस का है, और स्टैंडर्ड डाइस का है या नहीं है उसका पता, वैसे एक चित्र है तो स्टैंडर्ड डाइस मान सकते हैं, लेकिन पता लगाने के लिए और कि भाई दो या तीन चित्र आ गए फिर भी पता लगाना है, उसमें यह तरीका रहेगा कि जो पास पास में जो दो फलक हैं उन पर लिखे हुए अंकों को टोटल करना है। जैसे यहाँ तीन और पांच हैं, तीन और पांच हो गए टोटल अपने आठ, फिर इधर पांच और छह हैं टोटल ग्यारह हो गए, यहाँ छह और तीन है तो टोटल नौ हो गए। अब इनका जो टोटल करते हैं वो कभी भी सात नहीं होना चाहिए, सात केवल जो विरोधी हैं उनका ही होना चाहिए, यानी कि जो आमने सामने के फलक हैं उनका साथ होना चाहिए, और उनका साथ तभी होगा जब इनका साथ नहीं होगा, मतलब कि जो पास पास में है उनका साथ नहीं होगा। और अगर स्टैंडर्ड डाइस हैं तो फिर जिसके विपरीत पूछा गया है उसको आप सात में से घटा लीजिए। यहाँ तीन के विपरीत पूछा है तो सात में से तीन गए तो चार, तो चार जिस ऑप्शन में है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा, है ना, बी ऑप्शन सही है इसमें। ओके, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तीन के विपरीत फलक पर यहाँ कौन सा अंक है। अब यहाँ दो दे दिए हैं तो नॉर्मली अपन ये पता लगा सकते हैं। पहले स्टैंडर्ड डाइस चेक कर लीजिए, यहाँ पांच और दो कितने हो गए, सात, यानी स्टैंडर्ड डाइस नहीं है ये, ठीक है। उस समय फिर क्या तरीका लगाएंगे, उस समय एक तरीका हो सकता है अपना कॉमन लेना, यानी कि यहाँ दो चित्र हैं, दो चित्र में जो तीन तीन फलक दे रखे हैं उनमें कहीं अगर दो कॉमन है तो जो शेष तीसरा जो बचेगा वो इसमें आएगा अपना आंसर के रूप में। देखिए यहाँ पांच और दो है, यहाँ पांच और दो है। अब यहाँ इधर दिया है तीन, इधर दे रखा है चार। अब यहाँ तीन के विपरीत पूछा है तो बचा कौन सा है, चार बचा है, तो चार इसका आंसर हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन इसमें भी सही है। दोनों ही प्रश्न एक है, स्टैंडर्ड डाइस और नॉर्मल डाइस, मतलब जो असामान्य कह सकते हैं उसको बता दिया है यहाँ।
तीसरा प्रश्न है, एक पासे की दो स्थितियाँ नीचे हैं और दो नीचे हैं तो ऊपर की संख्या क्या होगी? अब यहाँ भी यही मतलब अगर रूल ऑफ़ रिजेक्शन से हो सकता है, हल कॉमन लेने से हो सकता है, समान आ रहे हैं, असमान आ रहे हैं, या एक ही जगह पर कोई आ रहा है उसकी जगह दूसरा चित्र है उसमें दूसरा आ रहा है, इस प्रकार अपन पता लगा सकते हैं। जैसे यहाँ कॉमन की अगर बात करें तो कॉमन यहाँ तीन है और यहाँ तीन है, मतलब और यहाँ छह है, यहाँ पाँच है, तो फिर यहाँ चेक करेंगे अपन, यहाँ दो स्थितियाँ हैं और दो के विपरीत पूछा गया, मतलब दो के विपरीत पूछा गया है तो दो के विपरीत क्या रहेगा, तो अपन एंटी क्लॉकवाइज देखेंगे, यहाँ क्या आ रहा है, एक आ रहा है, अब तीन के इधर दो है, फिर तीन के इधर एक है, यानी अपन सी वाला ऑप्शन इसमें सही करेंगे। और वैसे भी जैसे दो हैं यहाँ या पाँच दे रखा है तो पाँच वाला ऑप्शन अपन सही नहीं करेंगे क्योंकि वो तो सीधा ही आ रहा है, और दो के विपरीत में तीन हो ही नहीं सकता आंसर, है ना, इस प्रकार से आंसर देना है आपको। ओके, चौथा क्वेश्चन देखते हैं, आर के आधार पर कौन सा अक्षर एक के सामने है, तो एक के सामने चेक करेंगे इसमें, अगर कॉमन कोई अक्षर है तो उसके आधार पर तय करेंगे। यहाँ जैसे बी है और यहाँ भी दे रखा है बी, ओके, तो बी से आगे क्लॉकवाइज अगर आगे चलते हैं तो यहाँ सी आता है, क्लॉकवाइज यहाँ आगे चलते हैं तो डी आता है, तो सी और डी एक दूसरे के विपरीत हो गए। ओके, अब यहाँ बाकी में बचा है, अगर अपन एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं यहाँ ए है और यहाँ ऊपर की तरफ जाएँगे तो यहाँ ई है, यानी ए के विपरीत क्या जाएगा, ई, तो ई जिस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है, तो डी ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पांचवा सवाल देखिए, एक घन की भुजाओं से इंद्रधनुष के रंग दिखाई देते हैं, नीचे घन की दो स्थितियाँ हैं और इंद्रधनुष का कौन सा रंग छूट गया है ये आपको चेक करना है। अब चेक करेंगे तो यहाँ देखना है अपने को, अगर किसी विद्यार्थी को याद है, विबग्योर से याद करते हैं या फिर बेजान या पिनाला, ऐसे कोई भी तरीका लगा सकते हैं। जैसे चार ऑप्शन है, रूल ऑफ रिजेक्शन लगाएँगे तो जल्दी हल कर पाएँगे। जैसे पीला, पीला के लिए क्या आता है, येलो, तो ये येलो आ गया, यानी पीला इसका उत्तर नहीं हो सकता। ग्रीन यानी हरा, ये उत्तर नहीं हो सकता। फिर बैंगनी को कहते हैं वॉयलेट, वी नहीं आ रहा कहीं भी, तो ये उत्तर हो जाएगा। नीला है, ये आ गया इसके लिए इंडिगो, है ना, या ब्लू कह लो, नीले के लिए शब्द है तो फिर वहाँ क्लियर है मामला अपना। सी में ओके हो जाएगा, यानी पांचवे का ऑप्शन सी अपना सही उत्तर हो जाएगा। ओके, तेरह नंबर प्रश्न देखिए, आमने सामने दिए गए बिंदुओं की संख्या के बीच अंतर तीन हो, वह आकृति बताइए जो सही है। तो ये ऐसे मजा लेने के लिए ही दे दिया है एक प्रश्न किताब में, जो अपने सर हैं बनाने वाले उनको भी थोड़ा रहता ही है ना कि भाई कितने विद्वान हैं, वो चेक कर लेते हैं विद्यार्थियों को। देखिए यहाँ पर जो पासा है उसमें एक से अपन छह तक अंक मानते हैं, मतलब स्टैंडर्ड डाइस हैं या नॉर्मल डाइस हैं, एक से लेकर एक दो तीन चार पाँच छह तक होते हैं उसमें। अब यहाँ देखिए तीन तीन छह सात आठ, यानी ये उत्तर नहीं होगा।
और फिर यहाँ छह ही है या चार पाँच तो ये हो सकता है, फिर तीन तीन छः तीन नौ तो ये उत्तर नहीं हो सकता, तीन तीन छः तीन नौ तो ये भी उत्तर नहीं हो सकता। तो उत्तर तो एक ही बचा है। अब आपको ये भी चेक करना है कि वहाँ पर जो अंतर है वो तीन का होगा या नहीं होगा, ये भी चेक करना है। वो कैसे चेक करेंगे आप? यहाँ देखिए छह है तो छह के विपरीत क्या हो सकता है तब इनका अंतर तीन आ जाए, तो तीन हो सकता है। यानी छह के विपरीत आप मान सकते हैं कि इसका इस, इसके जो मतलब विपरीत फलक है उस पर तीन लिखा हुआ है। यहाँ चार है, चार के विपरीत फलक पर क्या लिखा जाए कि अंतर तीन आ जाए तो एक लिखा जाएगा, तो एक घटाएँगे चार में से तो तीन अंतर आ जाएगा। यहाँ पाँच है तो पाँच के विपरीत फलक पर आप कितने लिख सकते हैं, दो, दो घटाएँगे पाँच में से तो अंतर तीन आ जाएगा। इस प्रकार एक दो तीन चार पाँच छह तक सभी फलक भर जाएँगे। ठीक है, तो बी ऑप्शन इसमें सही उत्तर हो जाएगा। और प्रश्न जब नॉर्मली अपन देखते हैं तो ऐसे लगता है कि अरे इसमें तो क्या करना है, लेकिन वो केवल आ, मतलब जब समझ में नहीं आ रहा है तब तक के लिए है स्थिति। बाकी सामान्य बात यही है कि आप अगर एक से छह तक लिख रहे हैं, अंतर आपको तीन रखना है तो आप रख सकते हैं। चौदहवां प्रश्न देखिए, चार स्थितियाँ हैं और कौन सा अक्षर डी के सामने होगा, तो डी के विपरीत चाहिए। तो डी के विपरीत एक तो सबसे मुझे लगता है व्यक्तिगत रूप से, और भी बहुत सारे तरीके किताबों में दिए हुए रहते हैं, जैसे रूल ऑफ रिजेक्शन अगर आप लगाना चाहें तो वो बहुत बढ़िया से लग जाता है जब ज्यादा चित्र हो। जैसे यहाँ डी लिखा हुआ है, यहाँ डी लिखा हुआ है, अब डी के आसपास में जो आ रहे हैं वो कहीं ऑप्शन में है तो उनको उड़ा दो सीधा पहले, वो कभी ऑप्शन नहीं हो सकते, रूल ऑफ रिजेक्शन से हट जाएँगे। जैसे यहाँ ई और सी है तो ई उत्तर नहीं हो सकता, यानी ए उत्तर नहीं हो सकता आपका, और सी भी उत्तर नहीं हो सकता। इसके अलावा अब बच्चा क्या है, ए और डी बचा है। अगर कहीं कॉमन भी आ रहे हैं तो कॉमन के हिसाब से भी आप देख सकते हैं। हमें चाहिए डी के सामने, अब डी के सामने डी नहीं हो सकता ना, तो अब डी कट गया, सी कट गया, ई कट गया, तो बचा क्या, ए बचा, तो ए इसका उत्तर हो जाएगा। पंद्रहवां सवाल देखिए, कौन सा रंग बैंगनी के विपरीत होगा? तो बैंगनी जहाँ जहाँ है उसके आसपास वालों को पहले निपटाते हैं, तो वो ज्यादा सही सरल तरीका रहेगा अपना। तो तीन जगह बैंगनी लिखा हुआ है, तो बैंगनी के यहाँ लाल और नीला है, अगर ऑप्शन में लाल और नीला है तो वो इसका उत्तर नहीं हो सकता। फिर बैंगनी में हरा नीला है तो ये हरा भी आ गया, तो बच्चा कौन सा, नारंगी, तो नारंगी इसका उत्तर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए अठारहवां सवाल है अपना, घनों की संख्या कितनी है चेक करना है। तो इसमें काउंट कर सकते हैं आप, जैसे ये वाला भाग है ये पूरा का पूरा इसमें छोड़ दिया गया है, यहाँ कोई घन नहीं है, है ना। तो अपन जो बाहर है उसके आधार पे ही इसको काउंट करके और बता सकते हैं कितनी संख्या। देखिए एक दो तीन चार हो गए, पाँच छह सात आठ, फिर नौ दस ग्यारह और बारह, तो बारह अगर ऑप्शन है तो वो सही है, यानी कि डी ऑप्शन अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा।
ठीक है, आराम से काउंट कर सकते हैं इसमें तो। फिर इस प्रकार का बड़ा चित्र अगर आ जाता है, उसमें बहुत मतलब अलग अलग उनको बांट रखा है, उस समय क्या करेंगे, यहाँ भी घनों की संख्या ज्ञात करनी है। तो उसमें क्या कर, जैसे आयतन ज्ञात करते हैं अपन, तो जैसे घनाभ का आयतन है एल बी एच, या अपन अगर घन का भी आयतन ज्ञात करते हैं तो ए क्यूब करते हैं, मतलब तीनों डायमेंशन में उसको अपन गुणा करते हैं। तो यहाँ भी सेम वही काम करना है, जैसे यहाँ से इस तरफ आप काउंट कर लीजिए, यहाँ एक दो तीन चार पाँच और छः, यानी छः आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ चेक करिए, एक दो तीन चार पाँच और छः, तो यहाँ छः आ जाएंगे। और यहाँ देखिए एक दो तीन और चार, तो यहाँ आ जाएंगे चार। तीनों को गुणा कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। छह को छह से गुणा किया, छतड़ंग छत्तीस, ओके क्या बचा चार, चार को भी गुणा कर लेंगे तो छह चौक चौबीस के चार हासिल के दो, चार तिरी बारह, तेरह और चौदह, यानी एक सौ चौवालीस। तो एक सौ चौवालीस जिस ऑप्शन में है वो ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा। ओके, और बीसवां सवाल है, इसका आंसर आपको देना है, अच्छे से देख लेना, ये चित्र है और काउंट करके आपको बताना है कि क्या आ, मतलब आंसर है। ओके, कमेंट बॉक्स में आपका आंसर आना चाहिए। ओके, धन्यवाद।